Hello friends, welcome to my channel S K K exam study. दोस्तों, अगर आप किसी भी टेट एग्जाम या टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि आपको क्या है बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं child development and psychology में। तो आप हमारी जो साइकोलॉजी की ये वीडियो देख लोगे, child development की ये वीडियो देख लोगे, तो आपकी सभी जो परेशानियां हैं वो दूर हो जाएंगी। और हम क्या है इसके लिए अलग से सेपरेट कोर्स लेकर आ रहे हैं। यह हमारी पहली वीडियो है, डेली कंटिन्यू हम आपको क्या है ऐसी ऐसी वीडियो और ला कर देंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, बालविकास और मनोविज्ञान। बालविकास, child development and मनोविज्ञान क्या होता है, मन का विज्ञान, जिसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, साइकोलॉजी। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा। देखो मैंने यहाँ पर सभी क्वेश्चन क्या है थोड़े शॉर्ट लिखे हैं, लेकिन मैं उन क्वेश्चन को पूरा पढ़कर बताऊंगा आपको, ताकि आपको ये पता चले कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। ठीक है, यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन है देखो दोस्तों, यहाँ पर क्या है, इस फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या बात पूछी गई है, बालक का विकास। बहुत सारे एग्जाम में मैंने खुद देखा है, D S S B, K V S, U P TET, S TET, C TET, सभी एग्जाम के अंदर ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि जो बच्चे का विकास है वो पैर से सिर की तरफ होता है या सिर से पैर की तरफ होता है। तो बिल्कुल सिंपल आंसर है इसका। बताओ क्या है इसका आंसर। यहाँ पर जो बालक का विकास होता है दोस्तों वो सिर से पैर की तरफ होगा, पैर से सिर की तरफ नहीं हो सकता। ठीक है, अभी क्वेश्चन नंबर टू देखो, गर्भ में संतान, यानी कि जब मां के गर्भ में, मां के गर्भ में यानी कि पेट के अंदर जब संतान होती है तो सबसे ज्यादा प्रभाव किस चीज से पड़ता है, पोषण से। अब पोषण क्या होता है, पोषण दोस्तों वो होता है मां का, देखो मां के गर्भ में बच्चा है, ठीक है, यानी कि उसके अंदर एक और जीव है, मां खुद एक जीव है, उसके अंदर एक और जीव है। तो जो मां का पोषण है, ठीक है, वो किस प्रकार का भोजन करती है, उसका प्रभाव क्या है बच्चे पर पड़ना लाजमी है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, जन्म के समय जो शिशु होता है, जन्म के समय जो छोटा सा बच्चा होता है उसके शरीर में हड्डियां कितनी होती है। जो वयस्क आदमी है उसके शरीर में दो सौ छह हड्डियां हैं। आपने कई बार सुना भी होगा, कई भाई तुझे इतना पेटूंगा तेरी दो सौ छह हड्डियां टूट जाएंगी, गिने गिन नहीं पाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, जो जन्म के समय जो शिशु है, छोटा सा बच्चा है ना, तो उसके शरीर में हड्डियां कितनी होती हैं, दो सौ सत्तर। अभी देखो यहाँ पर दोस्तों अगला क्वेश्चन देखो, रंगों की पहचान। देखो यहाँ पर, देखो यहाँ पर रंगों की पहचान, कितने साल का बच्चा, कितने वर्ष का बच्चा जो रंग होते हैं, जो कलर्स होते हैं, उनकी पहचान कर पाता है पांच साल का बच्चा। दो, देखो दोस्तों, जो पांच साल का बच्चा होता है ना, वो रंगों को पहचानना शुरू कर देता है। आप अपने घर में अगर कोई छोटा बच्चा है तो उस पर भी ये ट्राई करके देख सकते हो, धीरे धीरे उसको क्या है रंगों की पहचान हो जाती है पांच साल तक। ठीक है, अभी यहां पर देखो क्वेश्चन नंबर फाइव, बालविकास। अभी देखो मैंने आपको पहले बोला था कि यहाँ पर मैंने क्वेश्चन शॉर्ट में लिखे हुए हैं, लेकिन मैं आपको पूरा बताऊंगा। ठीक है, यहाँ पर जो बालविकास है, बालविकास यानी कि भारत के अंदर जो बालविकास की शुरुआत कब हुई थी, उन्नीस सौ तीस में। अगला क्वेश्चन देखो, जीवन का कठिन पल। देखो दोस्तों, विकास की तीन अवस्थाएं होती हैं, ठीक है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोर अवस्था। ये प्रमुख तीन अवस्थाएं होती हैं जिनमें क्या है, बच्चे का विकास होता है। तो जो किशोर अवस्था है वो क्या है, जीवन की बिल्कुल कठिन पल होता है, कठिन अवस्था कहा जाता है इसको, क्योंकि इसके अंदर क्या है, बच्चे के अंदर जो कठोर अवस्था है, जो कठोर अवस्था है, कठिन अवस्था ही बोलते हैं इसको, वो क्या है, किशोरा अवस्था होती है। इसके अंदर बच्चे के अंदर क्या है, बहुत सारे शारीरिक रूप से भी परिवर्तन आते हैं और मानसिक रूप से भी क्या है, परिवर्तन आते हैं। तो ये जो अवस्था है वो क्या है, सभी बच्चों के लिए बहुत ही कठोर होती है, कठिन होती है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन, अस्थायी दांत। अभी मैं आपको बता दूं, स्थायी तो क्या होते हैं, परमानेंट। जैसे कि हमारे जो हमारे दांत हैं, जो अब मेरे मुंह के अंदर जो दांत हैं वो मेरे परमानेंट दांत हैं, स्थायी दांत हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अस्थायी दांत, बच्चों के अंदर अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है दोस्तों, बीस होती है। अभी यहाँ पर देखो, सृजनशील बालक के लक्षण, जो सृजनशील बालक होता है, क्रिएटिव बच्चा होता है, क्रिएटिव चाइल्ड बोलते हैं उसको, उसका लक्षण क्या होता है, उसकी जिज्ञासा, ठीक है। क्लास के अंदर बहुत सारे बच्चे बैठे हैं और उसमें अलग से ही पहचान में आ जाएगा कि कौन सा बच्चा क्रिएटिव है। क्रिएटिव बच्चा क्या है, कुछ ना कुछ जानने का प्रयत्न करता रहता है, कुछ ना कुछ बातें वो सभी से पूछता रहता है। तो उस तरीके से भी हम जान सकते हैं कि कौन सा बच्चा क्रिएटिव है और कौन सा बच्चा पिछड़ा हुआ है, ठीक है। यहां पर देखो क्वेश्चन नंबर नाइन, जन्म के समय बालक, जो जन्म के समय बालक की जो स्मरण शक्ति है, जो माइंड पावर है, वो कितनी होती है, कितनी होगी। छोटा सा बच्चा जब जन्म लेता है तो क्या वो पैदा होते ही वैज्ञानिक बन जाएगा, डॉक्टर बन जाएगा, टीचर बन जाएगा? नहीं ना, वो तो छोटा सा बच्चा है। धीरे धीरे क्या है, वो समाज के अंदर रहता है, आसपास की चीजों को ऑब्जर्वेशन करता है, तभी जाकर विकास होगा ना उसका। तो यहाँ पर क्या है, जन्म के समय जो बच्चे की जो स्मरण शक्ति है, यादाश्त है, वो क्या होती है, बहुत ही कम होती है। कितनी होती है, बहुत ही कम होती है। अब अगला क्वेश्चन देखो, आत्मगौरव की भावना। देखो दोस्तों, जो किशोर अवस्था होती है वो एक भूचाल की अवस्था है। बच्चे के अंदर शारीरिक रूप से, सामाजिक रूप से, मानसिक रूप से कई परिवर्तन आते हैं। यहीं पर ऐसा ही एक क्वेश्चन पूछा गया है, आत्मगौरव की भावना। यानी कि अब देखो, आत्मगौरव कोई बड़ी चीज नहीं है। यहां पर अगर साइकोलॉजी के अंदर क्वेश्चन पूछ लिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि आत्मगौरव कोई हानि पहुंचाने वाली चीज है। आत्मगौरव सभी में होना चाहिए और ये एक अच्छी चीज है, ठीक है। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपको आत्मगौरव किस चीज पर है। बेफालतू की चीज पर होगा तो वो आपके लिए नुकसान होगा और बाकियों को भी नुकसान पहुंचाएगा। लेकिन अगर आपको आत्मगौरव अपनी बुद्धि पर है, अपने टैलेंट पर है, अपनी पावर पर है, तो वो ऐसा आत्मगौरव तो सभी में होना चाहिए। इस प्रकार के आत्मगौरव की आवश्यकता बच्चों में भी है और सभी प्रकार के जो व्यक्ति हैं उनमें भी है, और महिलाओं में भी है, बूढ़ों में भी है। आत्मगौरव की भावना तो सभी में होनी चाहिए, लेकिन उस भावना को देखने का नजरिया उस भावना को बिहेव करने का जो तरीका है वो डिपेंड करता है कि आत्मगौरव है क्या। तो किशोर अवस्था में क्या है, आत्मगौरव की भावना बहुत ज्यादा होती है। जो तेरह से उन्नीस साल का बच्चा होता है वो अपने ऊपर अभिमान करता है, अपने ऊपर आत्मगौरव करता है कि मैं ही सबसे ऊपर हूं और अब मैं किसी की बात नहीं मानूंगा। तो इस अवस्था में क्या है, जो परिजन है, जो पेरेंट्स है, उनको अपने बच्चे के साथ क्या है, बहुत ही अच्छे तरीके से व्यवहार करना चाहिए। तो दोस्तों ये टेन क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। तो मेरा आपसे यही निवेदन है, इस वीडियो को देखना और अगली ही वीडियो हम क्या है जल्दी लेकर आएंगे। जय हिंद, जय भारत।